एक बार एक फ्लाइट पे एक आदमी बैठे थे, उसके बगल में एक बच्ची बैठे थे और वह बच्ची हेरी पॉर्टर पढ़ रहे थी किताब और हेरी पॉर्टर पढ़ते पढ़ते यूँ देखती, हस्ती, स्माइल करती, पढ़ती सब अपना अपना काम कर रहे थे और फिर वह aeroastis ने अनॉंस्मेंट की कि सब को पता लगा रहा कि प्लेन बहुत जदा ही रहा है aeroastis ने का कि अभी हम कफी चाय नहीं सर्फ कर सकते कि प्लेन बहुत जदा ही रहा है थोड़ा टर्बूलन्स कम हो जाने पर हम आपको बेवरेज़स सर्फ करेंगे। सबको पता लगा कि एक एवल टर्बूलन्स नहीं कुछ तो गड़बड़े हवाई जाज में इतनी चुर से हिल रहा है कि नीचे गिल रहा है जो जो से आस्मान में डर गाए सब चीक रहते चिला रहते रो रहते और पाइलट ने अनॉंस किया कि एमर्जनसी लेंडिंग होगी जो पाइलट ने अनॉंस किया कि एमर्जनसी लेंडिंग करने और साब बिलकुल गपरा गए चिला रहते रो रहते पैनिकी स्टेट और ये बच्ची अभी भी मुश्कुराती हुए है है हैरी बड़ादी बड़ी इंसान बड़े बड़े बिजनस्मेन लेडी साब लोग चिला रहते ये विच्ची विच्छी विच्ची कितापड़ कि मुश्कुरा रहते ती फाइनली लेंडिंग हो गया, एमर्जनसी लेंडिंग, किसी को कुछ नहीं हो, चुटी-चुटी करोचे थोड़े, कुछ नहीं हो गड़े, सब लोग को चलिब्रेट कर रहे हिपह पूरा, बच गय हम, सेलिब्रेशन, तब हो जब आदमे बैठा था उस लड़की के बगल में उसने पूछा, बेटा, इतनी सारी प्रोब्लम चल रहे थी, प्लेन हमा जाट रहा, उपर में चल रहा, सब गबरा रहे थे, सब चीक रहे थे, सब दरे हुए थे, तुम तो मुस्कुरा रहे थी, हैरी पॉर्टर पढ़ रहे थी, लड़की ने का, नहीं, नहीं, अंकल, कबराद में हुए, तो बच्छी ने का, क्योंकि इस हवायजाज इस फ्लाइट के पाइलट मेरे पापा है, और जब हवायजाज के पाइलट पापा है, तो मैं क्यों चिंता करूँ लैंडिंग की, बाकि सब की बाद तो दूर मेरे पापा को सबसे इंपोर्टन चीज यह ल पापा प्लेन चला रहे है, यह चिंतन है, तब फिर बच्चे को चिंता करने की क्या जरुपत है, है ना, और इसलिए जीवन में चाहे कितनी मुसीबते, कितनी कठिनाईयां, कितनी प्रॉब्लम्स, कितनी दूविधाएं आती रहे, जब आपको यह पता लगे, कि इश्वर आपके साथ है हमेशा, इस चिंतन से चिंता धीरे धीरे घटती है,